16 June को माता कलीसिया एक यीशु समाजी पुरोहित संत योहन फ्रांसिस रेजिस का पर्व मनाती है। इसका जन्म पंद्रह ईस्वी में फ्रांस देश में हुआ था। इनके पिताजी एक बड़े व्यापारी थे। इनके माता-पिता धार्मिक प्रवृत्ति के व्यक्ति थे। इस कारण छोटपन में ही उन्हें अच्छा संस्कार मिला। अच्छे संस्कार के प्रभाव के कारण योहन फ्रांसिस रेजिस संवेदनशील अर्थात दूसरों के मनोभाव को समझने वाला, खुशी से धर्म का पालन करने वाला और सदा माता-पिता और शिक्षकों को खुश करने के लिए तत्पर रहने वाला व्यक्ति बना। इनकी पढ़ाई लिखाई यीशु समाजी विद्यालय में हुई थी। पढ़ाई के दरमियान यीशु समाजी पुरोहितों के जीवन शैली से प्रभावित होकर उन्हीं के समान पुरोहित बनने की लालसा के लिए 18 साल की उम्र में यीशु धर्म संघ में प्रवेश लिया। जैसे जैसे उनकी पढ़ाई आगे बढ़ते गई, वैसे वैसे पारंपरिक यीशु समाजी के पथ पर चलने की कुशलता आती गई। अपने प्रशिक्षण काल में ही बड़ी उत्सुकता और लगनता से बच्चों को धर्म शिक्षा देते थे। इससे न केवल बच्चे बल्कि वयस्क और प्रौढ़ व्यक्ति भी लाभान्वित होते थे। इस तरह पुरोहित बनने से पहले ही एक धर्म प्रचारक के रूप में लोगों के द्वारा स्वीकार किए गए। पुरोहित बनने की उत्सुकता और ललक इनके हर आचरण में स्पष्ट झलकती थी। रात के समय आधा से अधिक जाग कर ये प्रार्थना किया करते थे। 1631 ईस्वी में इनका पुरोहित अभिषेक हुआ और इसके कुछ ही दिन बाद से स्वेच्छा से प्लेग से पीड़ित लोगों को खुलकर सेवा की और उन्हें ईश्वरीय प्रेम का एहसास कराया। इन्होंने अपने जीवन का प्रेरिताई सेवा दक्षिणी फ्रांस में दी। विशेष करके इनका ध्यान गरीबों, कैदियों और समाज द्वारा तिरस्कृत लोगों पर होती थी। उनके जरूरतों और मनोभावों को समझते हुए उनके बीच सरल भाषा में सुसमाचार का प्रचार करते थे। उन्हें धर्म शिक्षा देते और उनके विश्वास को दृढ़ करते थे।
साधारण और पापी लोग अनायास ही उनके प्रवचनों को सुनने और उनके धर्म शिक्षाओं पर चलने के लिए मजबूर हो जाते थे। इस तरह संत योहन फ्रांसिस रेजिस कई लोगों को ख्रिस्तीयता से जोड़े और उनके मुक्ति पाने में सहायक सिद्ध हुए। उसने महिलाओं के लिए आश्रय गृह की सुविधा और जीविका के लिए व्यवसाय और साधन प्रदान कर वेश्या बनने और पापमय जीवन जीने से उन्हें बचाया। बेकार और बेरोजगार लोग संत योहन फ्रांसिस रेजिस के संरक्षण और सुझाव पाकर अपने से कुछ व्यवसाय करके ईमानदारी और खुशी का जीवन जिए। कुछ स्वार्थी और लालची लोगों के विरुद्ध जमकर साधारण और गरीब लोगों की हक की इन्होंने रक्षा भी की। इस तरह इन्होंने बड़े आनंद और उत्साह के साथ यीशु के पद चिन्हों पर चलकर जरूरतमंदों की सेवा की। हमेशा ये दूसरों के लिए उपलब्ध रहे। इनका अपना जीवन कठिन और तपस्यामय होता था। अपने अधिकारियों के प्रति सदा आज्ञाकारी होते थे। यही कारण था कि वे भी इन पर विश्वास करते थे, कुछ भी मदद के लिए सदा तैयार रहते थे। ये एक आशावादी व्यक्ति थे और ईश्वर पर इनका खूब भरोसा होता था। इसी कारण इनको हर कामों में सफलता मिलती थी और पुरोहिताई का प्रेरिताई कार्य आसानी से कर पाते थे। 43 साल के कम उम्र में ही 1640 ईस्वी में इनका देहांत हो गया और 1737 ईस्वी में ये संत घोषित किए गए।